हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel agriculture smart study पर। आपके फ्रेंड ग्रुप में, रिलेटिव्स में जो कोई भी Dairy science की तैयारी कर रहा है, ये क्लास उसको भी share कर दिया करिए ताकि वो भी पढ़ सके और आने वाले एग्जाम्स के लिए तैयारी कर सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की class. Question number first is butter with sour flavour is usually the result of. मतलब, अ, बटर जो है अगर उसमें सॉर फ्लेवर आ रहा है, मतलब, अ, कुछ खट्टा टाइप का फ्लेवर आ रहा है, तो वो किसका मतलब रिजल्ट है, मतलब किससे आ रहा है? तो excessive butter milk in butter. अगर बटर में बटर मिल्क का पोर्शन जो है वो ज़्यादा है, अगर बटर मिल्क ज़्यादा है तो ऑब्वियसली सॉर फ्लेवर आएगा। And insufficient washing, insufficient washing का रिजल्ट भी यही होता है कि उसमें बटर मिल्क जो है उसका पोर्शन रह जाएगा, कर्ड रह जाएगा, तो उससे भी सॉर फ्लेवर आएगा। तो करेक्ट आंसर होगा option C, both A and B, excessive butter milk in butter and insufficient washing, result butter with sour flavour. Next question, soapy flavour in butter is caused by. Butter में जो सोपी फ्लेवर आता है, मतलब जो साबुन जैसा फ्लेवर आता है, उसका टेस्ट और स्मेल जो साबुन जैसा आता है वो किसकी वजह से होता है? तो वो होता है यूज़ ऑफ सोडा न्यूट्रलाइजर का यूज़ किया गया है बटर में, उसकी वजह से सॉफी फ्लेवर आ जाता है। और सो-, सोडा न्यूट्रलाइजर क्या होता है? Sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate is soda neutraliser. तो सोडा न्यूट्रलाइजर का यूज़ अगर किया गया है बटर में तो सोपी फ्लेवर आ जाता है। Next question, for cleaning of batch churn amount of hot water taken in the churn should be. मतलब, अ, जो बैच चर्न है, बैच चर्न, चर्न देखो समझ लेते हैं पहले चर्न क्या होता है, जिसमें, अ, चर्निंग करते हैं, बटर निकालते हैं, जैसे बोल सकते हैं जनरली अपनी लैंग्वेज में, जो म-, मतलब अपना जो मक्खन निकालते हैं, मक्खन निकालते हैं, जैसे बटर मिल्क चर्निंग करते हैं, मतलब मथते हैं ना, उसके बाद ही फैट निकलता है ना, मक्खन वो है उसके बाद ही तो निकलता है, वही होता है चर्न। तो जो बैच चर्न होता है वो अपना इंडिजिनस ही बोल लीजिए, जैसे जो यूज़ करते हैं घरों में। तो बैच चर्न को साफ करने के लिए for cleaning amount of hot water, मतलब, अ, कितना हॉट वाटर का कितना अमाउंट जो है वो चर्न को साफ करने के लिए यूज़ करेंगे, तो करेंगे ten to twelve percent of churn capacity. मतलब, अ, उस चर्न की जो कैपेसिटी है उसका ten to twelve percent hot water उसमें डाल के और उसको क्लीन कर देंगे। तो कितना यूज़ करेंगे? Ten to twelve percent of churn capacity hot water is use for cleaning of batch churn.
एंड चर्न कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप की, एक बैच चर्न और एक कंटिन्यूस चर्न। तो कंटिन्यूस चर्न क्या होता है, वो बड़े लेवल के लिए यूज़ करते हैं, जब बहुत बड़े स्तर पे जब ये जो बटर है उसका, उसको बनाना है, और जब छोटे स्तर पे बनाना है मतलब क्वांटिटी उसकी कम है, तो बैच चर्न का यूज़ करते हैं। कंटिन्यूस चर्न का यूज़ करते हैं जब मक्खन की बहुत ज़्यादा मात्रा, बटर की बहुत ज़्यादा मात्रा को निकालना है तब। Next question, which is used for cleaning of batch type churn. इनमें से क्या यूज़ करते हैं for cleaning of batch type churn को यूज़ करने के लिए, इनमें से क्या यूज़ करते हैं? तो हॉट वाटर यूज़ करते हैं for cleaning of batch type churn. Last question में बताया हॉट वाटर, तो हॉट वाटर का यूज़ करते हैं cleaning of batch type of churn के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, whipping increase the volume of butter by incorporating. मतलब विपिंग जो है वो बटर के वॉल्यूम को बढ़ा देती है। बाई इनकॉर्पोरेटिंग मतलब उसमें आ, क्या इनकॉर्पोरेट का मतलब बोल सकते हैं कि उसमें मिल जाता है या क्या आ जाता है जिससे विपिंग जो है वो बढ़ जाती है, विपिंग आ जाती है और जिससे कि बटर का वॉल्यूम बढ़ जाता है। तो whipping increase the volume of butter by incorporating air, उसमें एयर जो है वो मिक्स हो जाती है जिससे विपिंग हो जाती है, और विपिंग क्या करती है, बटर के जो वॉल्यूम है उसको बढ़ा देती है। Next question, whey butter appear, मतलब जो वे बटर होता है वो कैसा दिखता है? तो whey butter appear shiny than butter, जो नॉर्मल बटर होता है उससे शाइनी दिखता है whey butter. And next question, whipped butter may contain butter fat. जो विप्ड बटर होता है उसमें कितना फैट होता है, मतलब उसमें कितना फैट कंटेंट होता है? तो विप्ड बटर में होता है 45 टू 50% फैट। विप्ड जहाँ कहीं आ जाएगा विप्ड, तो वो उसमें फैट जो है वो 30 टू 50 के बीच में ही रहेगा। जैसे क्रीम भी अगर आ जाता है, विपिंग क्रीम या हैवी क्रीम, तो कितना होता है 30 टू 40 या 35 टू 40 आ जाए तब भी आप टिक करेंगे। एंड विप्ड बटर आ जाएगा तो 45 टू 50 या 35 टू 40 भी आएगा तो वो ठीक सही रहे, मतलब सही आंसर होगा। तो विप्ड के लिए 30 और 50 के बीच में ही फैट कंटेंट रहता है। तो इसमें से क्या है, 30 और 50 के बीच में 45 टू 50, तो विप्ड बटर में कितना होगा, 45 टू 50% फैट कंटेंट।
Next question, whey butter is made from fat of, मतलब वे बटर जो है वो किसके फैट से बनाया जाता है? तो वे फैट से। वे फैट से, वे से जो फैट एक्सट्रैक्ट करते हैं उससे बनाते हैं वे बटर। एंड वे क्या होता है? Whey is the by product of cheese. जैसे छेना बनाएँगे या चीज़ बनाएँगे तो जो वाटरी टाइप सॉल्यूशन जो रह जाता है उसके कोगुलेशन के बाद सॉलिड को तो हम लोग यूज़ करते हैं, मेन प्रोडक्ट जो है वो सॉलिड रह जाता है और जो उसका बाय प्रोडक्ट रह जाता है सॉल्यूशन टाइप का वो होता है वे, और उसमें से फैट निकाल के बनाते हैं whey butter. And whey butter में फैट कंटेंट जो है वो नॉर्मल बटर के कंपैरिजन कम होता है, मतलब उसमें फैट जो है उसकी क्वांटिटी कम होती है comparison to normal butter. And whey butter को uh, कभी-कभी फार्म हाउस बटर भी बोलते हैं। अगर इसमें मतलब वे बटर को अगर हंड्रेड परसेंट वे बटर है तो उसको टर्म दिया जाता है फार्म हाउस बटर। लेकिन होता क्या है कि कभी-कभी वे बटर को स्वीट क्रीम बटर के साथ भी ब्लेंड कर दिया जाता है, तो वो होगा वे बटर। एंड जब term farm house butter use किया जाएगा तो कब यूज़ किया जाएगा? जब हंड्रेड परसेंट वे बटर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, melting point of butter is dependent on. Butter का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो किस पे डिपेंड करता है? तो बटर का मेल्टिंग पॉइंट जो है वो डिपेंड करता है कंपोजिशन ऑफ फैटी एसिड पे। Correct answer is option A, composition of fatty acid पे। क्यों करता है? बिकॉज uh, जो फैटी एसिड रहते हैं वो जैसे अगर सॉफ्ट फैट है, सॉफ्ट फैट है, सॉफ्ट फैट का प्रोपोर्शन जो है वो बटर में ज़्यादा है, ठीक है, तो जो सॉफ्ट फैट होते हैं उनका क्या होता है, मेल्टिंग पॉइंट जो है वो लोअर होता है। एंड जो हार्ड फैट होते हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, हायर होता है। तो जो फैटी एसिड का कंपोजिशन है, अगर उसमें फैटी एसिड में अगर लोअर फैट अगर ज़्यादा है तो इसका मतलब बटर का मेल्टिंग पॉइंट जो है वो कम होगा, और अगर हार्ड फैट फैटी एसिड से ज़्यादा है उसमें तो क्या होगा, मेल्टिंग पॉइंट बटर का जो है वो ज़्यादा होगा। तो melting point of butter is dependent on composition of fatty acid. And soft fat में आ जाता है ट्राईब्यूटारिन है और ओलिन फैटी एसिड है। अगर ये दोनों हैं मतलब सॉफ्ट फैट में से है तो मेल्टिंग पॉइंट कम होगा, और अगर प्रोपोर्शन ऑफ हार्ड फैट ज़्यादा है तो मेल्टिंग पॉइंट जो है वो ज़्यादा होगा। तो melting point of butter is dependent on composition of fatty acid. Next question, classification of fat spread according to source of fat are.
मतलब फैट स्प्रेड का classification according to source of fat, मतलब फैट के सोर्स के हिसाब से कौन सा होगा इनमें से, तो होगा dairy and non dairy origin. मतलब अगर डेयरी फैट यूज़ कर रहे हैं फैट स्प्रेड के लिए, जैसे बटर स्प्रेड बनाते हैं या चीज़ स्प्रेड बना रहे हैं, अगर डेयरी सोर्स है उसका फैट स्प्रेड के लिए फैट का, तो डेयरी स्प्रेड, एंड अगर वेजिटेबल फैट यूज़ कर रहे हैं फैट स्प्रेड बनाने के लिए तो वेजिटेबल फैट को जो है वो नॉन डेयरी ओरिजिन बोलेंगे। तो classification of fat spread according source of fat are dairy and non dairy origin. आज की क्लास यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट रहता है, कंफ्यूजन रहता है, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगी कि नेक्स्ट क्लास में आपके डाउट्स क्लियर कर सकूं और आपको क्वेश्चन के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा बता सकूं। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, share करें, channel को subscribe करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Okay, bye bye, take care.